नमस्कार दोस्तों, welcome, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RAS junction पर। तो फरवरी माह हमारा पूरा हो चुका है और मार्च महीने की शुरुआत हम आज करेंगे 1 मार्च 2021 के साथ। तो दोस्तों वही बात, करंट अफेयर्स आपके लिए सबसे बेहतरीन, लेकिन RAS परीक्षा में अगर सफल होना है तो कंटिन्यूटी बनाए रखना है। डेली के ये 10 मिनट आपको जो है बहुत कुछ देने वाले हैं। मैंने इस पैटर्न को फॉलो किया अपनी तैयारी के दौरान और वही मैं आपसे कहता रहूँगा कि अगर आपने निरंतरता बनाई है तो निश्चित रूप से सफलता आपके कदम एक ना एक दिन चूमेगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं और करंट के साथ साथ एक डोज लेते हैं हमारे मेंस परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का। तो दोनों चीज़ें एक साथ ही कवरअप होती रहेंगी। चलिए तो पहले प्रश्न के साथ बात करेंगे। कोवैक्स। कोवैक्स एक प्रोग्राम है जो कि शुरू किया गया है डब्ल्यू एच ओ और अन्य संगठनों ने मिलकर, जिसके माध्यम से कोरोना वायरस के टीके को ज़रूरतमंद देशों तक पहुंचाया जा रहा है। और इसी के अंतर्गत पहला शिपमेंट जो भेजा गया है किस देश को, वो है घाना। तो घाना पहला ऐसा देश बन गया है जिसे कोरोना वायरस टीके का पहला शिपमेंट कोवैक्स कार्यक्रम के अंतर्गत भेजा गया है। तो घाना को यह जो कोवैक्स का जो टीका है, कोरोना का जो टीका है, वो पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा निर्मित ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के रूप में भेजा गया है। ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन जो है इसको यूरोपीय देशों द्वारा मिलकर के तैयार किया गया विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ, और बाद में इसे भारत में कोविशील्ड नाम दिया गया। तो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका का जो डेवलपमेंट है वो हो चुका है और उसके बाद इसका उत्पादन हो रहा है बड़े स्तर पर, जो काम कौन कर रहा है, पुणे की सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया नामक कंपनी। और इसी को हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भी सीमित उपयोग हेतु आपातकालीन मंजूरी भी दी थी। कोवैक्स कार्यक्रम के तहत 2021 के अंत तक कोरोना वायरस टीकों की 2 बिलियन से भी ज़्यादा खुराक वितरित किए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, ताकि जो विकासशील देश हैं उनको भी जोड़ा जा सके और उनको भी एक सुरक्षा प्रदान की जा सके कोरोना जैसी घातक महामारी से। कोवैक्स की शुरुआत कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए अप्रैल 2020 में विश्व स्वास्थ्य संगठन, यूरोपीय आयोग और फ्रांस के सहयोग से की गई थी। इस कार्यक्रम का उद्देश्य महामारी से निपटने के लिए वैश्विक स्तर पर टीकों का समान वितरण सुनिश्चित करना है, क्योंकि बहुत से ऐसे विकासशील देश हैं जहां पर ऐसी सुविधाएं उपलब्ध नहीं है कि वे अपने स्तर पर टीके का निर्माण कर सकें। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। P S L V C fifty one polar satellite launch vehicle, जो कि एक सबसे सफल प्रक्षेपण यान रहा है भारत का, उसने अपने सी फिफ्टी वन मिशन, जो कि 2021 का पहला मिशन है, उसके माध्यम से लॉन्च किया। तो आपको गलत कथन का चुनाव करना है। पहला कथन है कि इसरो द्वारा साल 2021 के पहले मिशन के रूप में P S L V C fifty one को लॉन्च किया गया, ये बिल्कुल सही है। तो 2021 की शुरुआत इक्यावनवें इस सी फिफ्टी वन नामक इस मिशन से की गई है। इसमें कुल 18 उपग्रहों को अंतरिक्ष में स्थापित किया गया है, तो ये भी बिल्कुल सही है। यह न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का पहला वाणिज्यिक मिशन था, तो ये भी बिल्कुल सही है, क्योंकि जो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड स्थापित किया गया है जिसके माध्यम से वाणिज्यिक उड़ानों को एक अलग संगठन के द्वारा पूर्ण रूप से जो है नियमित किया जा सके, उसका प्रबंधन किया जा सके। और जो डी ऑप्शन है, सर्वाधिक तेरह उपग्रह ब्राजील के भेजे गए, ये गलत है। ब्राजील का एक उपग्रह भेजा गया जिसका नाम है अमेजोनिया, जबकि तेरह उपग्रह जो हैं आपके अमेरिका के भेजे गए हैं। तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने इसे सफलतापूर्वक स्थापित किया 28 फरवरी को सुबह दस बजकर चौबीस बजे आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से इसको लॉन्च किया गया था। P S L V C fifty one, Amazon one और दूसरे अट्ठारह सैटेलाइट्स को, ओ तो इसका मतलब हो गया टोटल हो गए नाइनटीन, ठीक है। तो बी ऑप्शन को भी आप सही कर लेना। अमेजोनिया वन और दूसरे अट्ठारह, मतलब कुल मिलाकर के उन्नीस उपग्रह इसके अंतर्गत भेजे गए हैं। सर्वाधिक तेरह उपग्रह अमेरिका के हैं। इनमें भारत के भी कुछ उपग्रह हैं जिनमें इंपॉर्टेंट है, एक तो चेन्नई का स्पेस किड्स इंडिया जो एक कंपनी है उसके द्वारा बनाया गया सतीश धवन एस टी, मतलब S D S A T, S D S A T नामक एक उपग्रह और एस डी सैट जिसको हम बोल सकते हैं, और दूसरा डी आर डी ओ द्वारा विकसित सिंधु नेत्र। ये दो भारतीय उपग्रहों को भी P S L V C fifty one ने लॉन्च किया। तो एक तो अमेजोनिया हो गया, तेरह अमेरिका के उपग्रह हो गए और दो उपग्रह हमारे ये हो गए। S K I D S D सुरक्षित डिजिटल कार्ड में डिजिटल भगवत गीता को भी लेकर गया है, तो भगवत गीता की ई कॉपी भी वहां पर भेजी गई है। इसके अलावा इसके शीर्ष पैनल पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर उकेरी गई है और इसरो के चेयरपर्सन डॉक्टर के सिवन और वैज्ञानिक सचिव डॉक्टर आर उमा महेश्वरन का नाम भी पैनल के नीचे लिखा गया है। इसके अतिरिक्त भी ये पच्चीस हजार अन्य भारतीयों के नाम भी अपने साथ लेकर के गया है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन तथा डीआरडीओ ने सिंधु नेत्र नामक उपग्रह हमारी आर्मी की रिक्वेस्ट पर बनाया है, जिसका कार्य जो है हमारा जो सिंधु, सिंधु के दो अर्थ होते हैं, एक तो सिंधु नदी और दूसरा सिंधु सागर। तो समुद्र को, सागर को सिंधु भी कहा जाता है। तो यहाँ से सिंधु नेत्र से आप जोड़ सकते हैं, नेत्र का मतलब दृष्टि रखना और सिंधु का मतलब न केवल ये सिंधु नदी वाले क्षेत्र मतलब लद्दाख वाले क्षेत्र पर, बल्कि सिंधु सागर अर्थात हिंद महासागर का जो क्षेत्र है दोनों पर नजर रखेगा। तो हिंद महासागर में चलने वाले युद्ध पोतों, व्यापारिक पोत आदि की खुद पहचान कर लेगा और इस माध्यम से हमारी जो आर्मी और सेना है, नौसेना, उसको अलर्ट करेगा। और इसके अलावा ये लद्दाख क्षेत्र में हमारी जो लंबी सीमा है, जो स्थलीय सीमा है, उस पर भी चौकसी करने का काम करेगा। तो हाई रेजोल्यूशन कैमरा का प्रयोग इसके अंतर्गत करके इसका निर्माण किया गया है, ताकि हाल ही में जो चीन के साथ जो हमारा एक क्लैश रहा, ऐसी स्थितियों को दोबारा पनपने से रोका जा सके। P S L V C fifty one new space India limited का पहला व्यावसायिक प्रक्षेपण था। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं P S L V C fifty one के बारे में।
चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले गुलदस्ता जनवरी फरवरी 2020 का एडिशन आउट हो चुका है। तो दोस्तों RAS junction ऐप पर जाकर के और आप अपनी ये कॉपी वहाँ से ले सकते हैं। तो लगभग 84 पेजेस में 200 से भी अधिक प्रश्नों का संग्रह मैंने इसमें किया है, डिटेल्ड एनालिसिस के साथ में है। तो आपके पास अगर समय की कमी है और आप जॉब में हैं या किसी अन्य उपक्रम व्यवसायों में लगे हुए हैं तो आप अपना समय निकाल करके इस पुस्तक को पढ़ते हुए अपने Current affairs को तैयार कर सकते हैं। पिछले कुछ एग्जाम्स में भी बहुत से प्रश्न हमारे Current affairs से आए हैं और आगे भी आपको इनका लाभ मिलता रहेगा। खास करके RAS परीक्षा को फोकस करके ये बनाए जाते हैं। तो अगर आप भी RAS के स्टूडेंट और सपना रखते हैं एसडीएम बनने का, तो यहाँ पर आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इसका लाभ उठा सकते हैं RAS junction ऐप पर। वहीं पर SI के लिए भी हिंदी का कोर्स चल रहा है, जो बराबर RAS के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि दोनों ही पेपर्स का जो syllabus है सेम है। RAS और SI के लिए वहाँ पर आपका आर्ट एंड कल्चर और हिस्ट्री का भी कोर्स जो राजस्थान का है मनीष सर ने शुरू कर दिया है, तो इनका भी लाभ आप ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस एक भारतीय पहलवान ने Ukrainian wrestlers and coaches memorial प्रतियोगिता का स्वर्ण पदक जीता है? तो दोस्तों कोरोना के बाद विनेश फोगाट, जो कि एक बेहतरीन खिलाड़ी रही हैं और जिन्होंने बहुत से रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं और खेल रत्न से सम्मानित हुई हैं 2020 में, उन्हें जो है Ukrainian wrestlers and coaches memorial में गोल्ड मेडल जीतने का अवसर मिला और इन्होंने इस अवसर को न गंवाते हुए खिताब को अपने नाम किया। उन्होंने इस खिताबी मुकाबले में बेलारूस की पहलवान और पूर्व विश्व चैंपियन वनेसा कलाजिंस्काया को 10-8 से हरा दिया। महिलाओं की तिरपन किग्रा भार वर्ग में वे टोक्यो ओलंपिक का टिकट हासिल कर चुकी हैं और उम्मीद है कि आने वाले समय में वो गोल्ड मेडल की भी प्रबल दावेदार होंगी। राष्ट्रमंडल खेलों की वो स्वर्ण पदक विजेता हैं और 18वें एशियाई खेलों की कुश्ती प्रतियोगिता के 50 किग्रा वर्ग में भी स्वर्ण पदक जीता था और पहली ऐसी महिला बनी थी जिन्होंने राष्ट्रमंडल और एशियाई दोनों खेलों में भारत की ओर से स्वर्ण पदक जीता हो। इसके अलावा वे दो एशियाई खेलों में लगातार स्वर्ण पदक जीतने वाले भी पहली महिला पहलवान है, क्योंकि उन्होंने दक्षिण कोरिया के इंचियोन में और इसके बाद में हाल ही में जकार्ता जो इंडोनेशिया में है वहां पर आयोजित चैंपियनशिप के दौरान भी जो है पदक जीते हैं। Phogat Laureus world sports award के लिए नामांकित होने वाली पहली भारतीय एथलीट भी हैं। इसके अलावा उनके प्रदर्शन के लिए उन्हें 2016 में अर्जुन अवार्ड, 2018 में पद्मश्री और 2020 में खेल रत्न से नवाजा गया है। आप सोचेंगे मैं इतनी बातें क्यों बता रहा हूँ? भाई स्पोर्ट्स योगा एंड लॉ आपके पेपर थर्ड का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और उसको जानने के लिए आपको ये सभी चीज़ें अच्छी तरह से याद करना आवश्यक है और इसीलिए इन Current affairs को फिर बाद में मैं आपके लिए एक बुक के रूप में अवेलेबल कराता हूँ ताकि ये नोट्स आप मिस ना करें। चलिए आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों ये एक कंसेप्ट को समझाने के लिए प्रश्न है, एक कंसेप्ट जो मैंने आज पढ़ा तो मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। देश की पहली कॉर्पोरेट पंचायत किस राज्य में स्थित है? कॉर्पोरेट पंचायत क्या होती है इसको हम समझेंगे। तो केरल में देश की पहली कॉर्पोरेट पंचायत स्थित है। इस पर चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हाल ही में केरल में विधानसभा चुनाव में पहली बार कॉर्पोरेट पॉलिटिक्स की एंट्री होने वाली है। तो केरल को जाना जाता है 1957 में बैलेट से चुनाव करवाने और उसके बाद पहली कम्युनिस्ट सरकार बनाने के लिए। तो अभी पाँच साल पहले क्या हुआ था, 2015 में कोच्चि से करीब 25 किलोमीटर दूर एक पंचायत है जिसका नाम है किझामकम्बलम। वहाँ पर लोगों ने क्या किया, वहाँ की जो स्थानीय पार्टियाँ हैं एलडीएफ और यूडीएफ, ठीक है, जो विधानसभा में चुनाव लड़ती हैं और जीतती हैं, उनको नकार करके एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम था 2020, उसको जो है वो लोगों ने जिताया। क्यों? क्योंकि दरअसल एक बिजनेसमैन थे साबू एम जैकब, उन्होंने 10 साल पहले किजाम्बलम ग्राम पंचायत को गोद लिया और गोद लेने के बाद वहाँ विकास कार्य करवाए। विकास कार्य एक ऑर्गेनाइजेशन ने करवाए और बाद में इसी ऑर्गेनाइजेशन ने चुनाव लड़े और चार ग्राम पंचायतों में वहाँ पर उन्होंने जीत दर्ज की और अब वे विधानसभा चुनाव में 10 से 14 सीटों पर चुनाव लड़ने वाले हैं। तो किटेक्स गारमेंट्स लिमिटेड नामक ये कंपनी थी जिसने इस पंचायत को गोद लेकर के इसे एक स्मार्ट विलेज के रूप में डेवलप किया है और ग्रामीणों की ज़मीन पर उनको भूखंडों पर आवास तैयार करवा कर दिए। वहाँ पर सुपरमार्केट में जो सामान है वो बाज़ारों से आधे दामों पर मिलता है और ऐसी बहुत सी विशेषताएं हैं जो कि इसे किसी भी शहर के बराबर ले जाकर खड़ा करती है। 2015 में पंचायत चुनाव में कंपनी ने 2020 नाम से संगठन बना करके उम्मीदवार उतारे। तो कॉरपोरेट ने गोद लिया गांव को और उसके बाद पॉलिटिक्स शुरू की। तो यही है कॉरपोरेट पॉलिटिक्स, मतलब एक निजी संगठन जो है चुनाव की ओर बढ़ता है और अपने आप को एक संगठन के रूप में विकसित करता है जो कि एक पॉलिटिकल संगठन है और बाद में लोगों के मन को जीतता है। वही यहाँ पर हुआ है। तो पंचायत चुनाव में जीत के बाद किजाम्बलम पंचायत के प्रशासन को 2020 ने कॉर्पोरेट तरीके से चलाना शुरू किया। हालांकि नियम कायदे कानून पूरे सरकारी है, लेकिन तरीका कॉर्पोरेट का है। एर्नाकुलम जिले में पंचायत संचालन का यह मॉडल इतना लोकप्रिय हुआ कि दिसंबर 2020 में हुए लोकल बॉडी चुनाव में इस पार्टी ने किजाम्बलम समेत चार अन्य पंचायतों पर भी प्रत्याशी उतारकर जीत दर्ज की। तो यह है कॉर्पोरेट पॉलिटिक्स जिसकी शुरुआत हो चुकी है केरल से और आने वाले समय में इसके बहुत से उदाहरण आपको अन्य क्षेत्रों में भी देखने को मिल सकते हैं। गोल्डन ग्लोब अवार्ड, दोस्तों ऑस्कर अवार्ड के बाद सबसे प्रतिष्ठित माना जाता है इन्हें और हाल ही में इनको दिया गया 28 फरवरी को। तो एक फिल्म को बेस्ट मोशन पिक्चर अवार्ड इसमें दिया गया है ड्रामा सीरीज में और उसका नाम है नोमैडलैंड। नोमैडलैंड फिल्म को best motion picture drama category में चुना गया है। पूरे अवार्ड की लिस्ट मैं आपको देने वाला हूँ। तो हॉलीवुड के प्रसिद्ध गोल्डन ग्लोब अवार्ड का अठहत्तरवां संस्करण हाल में आयोजित किया गया। इस दौरान दिवंगत जो दिवंगत हो चुके हैं चैडविक बोसमैन को मोशन पिक्चर की ड्रामा कैटेगरी में मा रेनी ब्लैक बॉटम के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। टीवी की ड्रामा कैटेगरी में द ग्राउंड ने best series, best actress, best actor और बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के अवार्ड जीते। हर साल हॉलीवुड फॉरेन प्रेस एसोसिएशन जो है वो मनोरंजन जगत में उपलब्धियों के लिए कलाकारों को गोल्डन ग्लोब पुरस्कार देती है, जिनकी शुरुआत 1944 में लॉस एंजलिस से हुई थी। चलिए तो दोस्तों, मैं आपको छोड़े चलता हूं उन सभी अवार्ड्स के साथ में जो इस दौरान दिए गए। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने लिए सेव कर सकते हैं। बाकी करंट अफेयर्स के बुक में आपको ये मिल ही जाएगा। तो बाई मंथली एडिशन हमारा 28 फरवरी तक का आ चुका है। 1 जनवरी से 28 फरवरी के अगर आपने कोई भी करंट मिस किए हैं तो वो अवेलेबल है उस बुक में, जो मात्र पचास रुपये में अवेलेबल है आपको RAS junction ऐप पर। तो आज ही जाएं और इसका लाभ उठाएं। बने रहें मेरे साथ और देखते रहें मेरे सभी वीडियोस। लाइक और शेयर तो बनता ही है, इसके साथ साथ सब्सक्राइब भी कर लें ताकि notification मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। एक और बात जो शेष रहती है वो यह है कि महिलाओं के लिए हाल ही में वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है, जिस पर भी जल्दी मैं वीडियो आपको देने वाला हूं, तो आप उस वीडियो का इंतज़ार करें। आज वो वीडियो आपको अवेलेबल हो जाएगा और उस वीडियो के माध्यम से आप एक और रिपोर्ट अपनी क्लियर कर पाएंगे, जो महिला व्यवसाय और कानून संबंधी रिपोर्ट है वर्ल्ड बैंक की 2021 की, उसमें भारत की रैंकिंग क्या रही और ये सारी चीज़ें पर हम बात करेंगे। चलिए, thank you.